Welcome to computer class. आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर फर्स्ट के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास आता है व्हाट इज़ रिसाइकल बिन. आपको यहाँ पर रिसाइकल बिन का मतलब लिखना होगा। इसके आंसर में मैंने आपको लिखाया हुआ है, work like a trash bin in which you throw the waste papers. It is a folder that holds the deleted object. You can always retrieve the deleted files until you have emptied the recycle bin. मतलब जो आपका रिसाइकल बिन है वह बिल्कुल ट्रैश बिन की तरह ही होता है, जो हमारे वेस्ट पेपर्स को, मतलब हमारी वेस्ट फाइल को, पिक्चर्स को या ऑडियो या वीडियो को होल्ड करके, मतलब अपने पास रोक कर रखता है। उसके बाद आप जब चाहो उस रिसाइकल बिन से अपनी गैलरी में अपनी फ़ाइल को वापस, अपनी फ़ोटोज़, वीडियो या किसी भी चीज़ को वापस लेके आ सकते हो, पर सिर्फ तब तक जब तक आप उसे रिसाइकल बिन से डिलीट नहीं करते। अगर आपने रिसाइकल बिन से भी वो डिलीट कर दी है, रिसाइकल बिन को क्लीन कर दिया है, उसे खाली कर दिया है, तो आप कोई भी फाइल को वापस अपनी गैलरी पर नहीं लेकर आ सकते। इसे हम रिसाइकल बिन कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपके पास है, explain the start button, write the option available in the start button menu. मतलब आपको यहाँ स्टार्ट बटन का एक्सप्लेन करना है, मतलब स्टार्ट बटन का मीनिंग लिखना है। उसके बाद जब आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हो तो कौन-कौन से ऑप्शंस हमें खुलते हैं, आपको वो भी इसमें लिखने होंगे। तो इसका आंसर है, the start button is probably the most frequently used components of the Windows desktop. When you click on the start button, a menu displaying the major applications appears. Option available in the start button menu is document, customize your system, get help, etc. मतलब आपके पास सबसे पहले आपको स्टार्ट बटन का मतलब आना चाहिए। तो स्टार्ट बटन होता क्या है? स्टार्ट बटन हमारे, जब हमारा Computer ऑन होता है और उसकी फर्स्ट स्क्रीन को हम डेस्कटॉप कहते हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी क्लास में भी समझाया हुआ है। जब हम उस डेस्कटॉप को खोल देते हैं, जब हमारे पास डेस्कटॉप अपेयर होके आ जाता है, तो उसके मतलब आपके लेफ्ट हैंड साइड नीचे एक स्टार्ट बटन का आइकन बना होता है, जो मैंने आपको पहले क्लास में भी समझाया होगा, उसे हम स्टार्ट बटन कहते हैं। जब आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हो तो हमारे पास एक मेन्यू खुलता है, जिसमें हमें एक लिस्ट खुलती है, जिसमें हमें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। कुछ ऑप्शन आपको यहाँ दिए हुए हैं, जैसे documents, customize your system, get help etcetera. इस तरह के ऑप्शन स्टार्ट बटन मेन्यू में आपको दिखाई देते हैं। थर्ड क्वेश्चन है आपके पास, differentiate between on the starting window and desktop. मतलब आपको स्टार्टिंग विंडो और डेस्कटॉप का यहाँ मतलब और उसमें डिफरेंस समझाना होगा।
यहाँ मैंने सिर्फ एक एक पॉइंट लिखा है, आप चाहो तो उससे ज़्यादा पॉइंट्स भी लिख सकते हो, पर ये मेन पॉइंट है, इसीलिए मैंने आपको इसे नोटबुक पर लिखा दिया है। जिस सबसे पहले हमारे पास स्टार्टिंग विंडो आती है। When you switch on the computer, Windows start automatically and displaying welcome message. मतलब आपके पास स्टार्टिंग विंडो होती क्या है, जब आप Computer को ऑन करते हैं तो आपकी विंडो अपने आप ही स्टार्ट हो जाती है। ऑटोमेटिकली का मतलब होता है अपने आप स्टार्ट हो जाना, अपने आप शुरू हो जाना। तो आपकी विंडो भी इस तरह अपने आप ही शुरू हो जाती है और आपको एक वेलकम मैसेज पुट करती है। उसके बाद आपके पास आता है desktop. It is followed by the first screen of window known as desktop. जब आप विंडो को स्टार्ट कर देते हो तो आपके मॉनिटर पर एक फर्स्ट स्क्रीन दिखा देती है, पहला चित्र दिखाई देता है जिसे हम डेस्कटॉप कहते हैं। It contain some graphical symbols called icon. मतलब इसके, इसमें हमें कुछ छोटे-छोटे ग्राफिकल सिंबल्स, कुछ छोटे-छोटे चिन्ह बने होते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, आइकन्स। उसके बाद फोर्थ एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, explain the features of Windows 7। आपको यहाँ विंडोज 7 के फीचर्स मतलब उनके लाभ एक्सप्लेन करने हैं। सबसे पहले आप थोड़ा विंडोज 7 के बारे में भी उसमें बता सकते हो। इसका आंसर है माइक्रोसॉफ्ट डेवलप विंडोज 7 OS। यहाँ OS का मतलब होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब विंडोज 7 आपके पास एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। Whose interface was similar to that of Vista, मतलब ये बिल्कुल सिमिलर है, बिल्कुल समानांतर है, एक जैसी लगती है विंडो विस्टा की तरह। But it was met was enthusiasm for its, मतलब इसे हम ज़्यादा महत्व देते हैं किसकी वजह से। अब यहाँ इसके फीचर्स आने वाले हैं। नोटिसेबल स्पीड, मतलब इसकी नोटिस करने वाली स्पीड, मतलब इसकी ताकत, इसकी तेज़ी। इम्प्रूवमेंट, इसकी डेवलपमेंट, मतलब जिस तरह से ये बार-बार इसमें नए-नए डेवलपमेंट होते रहते हैं, नए-नए इसमें तरक्कियाँ होती रहती है। मॉडल सिस्टम, मतलब इसका मॉडल सिस्टम, जो जैसे आजकल मॉडल ज़माना चल रहा है, जैसे आपको सभी पता है मॉडर्न क्या होता है, समय के साथ साथ बदलता हुआ। एंड इट्स रिक्वायरमेंट, मतलब इसकी रिक्वायरमेंट इसी वजह से बढ़ रही है बिकॉज में ये सब फीचर्स है, इसकी स्पीड है, इसकी इम्प्रूवमेंट, इसमें जो आने वाले इम्प्रूवमेंट है, और यह एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आपका विंडो 7। आज की क्लास में मैंने आपको ये 4 क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दिए हैं। आपको ये क्वेश्चन अच्छे समझने हैं और इन्हें लर्न करना है। ऑनलाइन क्लास में आपका इसका टेस्ट होगा। Thank you and have a nice day to all of you.